antas yog में आपका स्वागत है।
Sciatica बहुत पेन थी मेरे, गोली खाती थी और मैं कहती थी हाय मेरे कोई पैर घुट दो।
मुझे डॉक्टर ने बोला था कि आपकी एल फोर एल फाइव दबी है, आपको इसी के साथ ऐसे ही जिंदगी भर रहना पड़ेगा।
जब भी हम दर्द में होते हैं तो सबसे पहले हम उस दर्द को ठीक करना चाहते हैं, लेकिन ठीक करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि हम दर्द में आखिर हैं क्यों।
शरीर के जिस हिस्से में प्राण का प्रवाह नहीं है वो हिस्सा डेड हो सकता है, पैरालाइज और कुछ नहीं होता। तो जब जब मैं बोलती हूँ आंखें बंद करके फोकस कीजिए, जहां जहां एनर्जी जाएगी जहां आपका फोकस होगा।
जिस प्रकार रुके हुए जल में काई लग जाती है, उसी प्रकार हमारे शरीर में दबी हुई ऊर्जा भी मैली हो जाती है और इस मैल को साफ करना हमारे हाथ में है, बिल्कुल है। लेकिन सबसे पहले हमें ये निश्चय लेना पड़ता है कि आज हम अपने शरीर को ठीक करने के लिए तैयार हैं।
motapa को कल पर नहीं छोड़ना। जो भी पेंडिंग काम है motapa से रिलेटेड, बीमारी से रिलेटेड, उसे आज ही निपटा देना है। ये बात कोई बहुत विजडम वाली नहीं है कि जो काम आज ख़त्म किया जा सकता है उसे हम कल पर छोड़ दें।
अब जब आपने निश्चय कर लिया है कि आप अपने शरीर की मैली ऊर्जा को साफ करेंगे तो ये काम आज से ही शुरू हो जाना चाहिए। और सबसे पहले अपनी डाइट को कंट्रोल करते हुए, ये देखते हुए कि आप अपने शरीर में क्या खाना डाल रहे हैं, आप काम करेंगे अपनी लेग्स और स्पाइन की हेल्थ पे। और ये जो तीन सिंपल सी एक्सरसाइजेज हैं ये आपको हेल्प करेंगी धीरे धीरे आपकी लेग्स और स्पाइन में जो स्ट्रेस की वजह से एनर्जी फ्लो रुक गया है, ऑक्सीजन का प्रभाव रुक गया है, उसे दोबारा शुरू करेंगी। इन एक्सरसाइजेज में आपको अपनी कमर के बल लेटकर अपने पैरों को बहुत हल्की सी मूवमेंट्स देनी है जो आपको Sciatica के लेग के पेन से, Knee पेन से मुक्त करेंगी और साथ के साथ आपकी लोअर बैक जैसे कि एल फोर और एल फाइव को स्ट्रेंथन करेंगी। जब हम शुरू करते हैं तो हमें लगता है पता नहीं अपने आप की साफ सफाई का वक्त कितना लंबा है, हमें पतले होने में या ठीक होने में कितना टाइम लगेगा, पर आप शुरुआत तो कीजिए। हमारे साथ ऐसी बहुत सारी महिलाएं हैं जिन्होंने अपने Sciatica के लोअर बैक के पेन को ठीक किया और अपना वेट भी कम कर लिया।
चार दिन से मैं रेगुलर ले रही हूँ। कल मेरी इतनी पेन थी Sciatica की, आज मैंने इतनी एक्टिव हूँ मैं बता नहीं सकती।
हम्म।
चार दिन से आज मैंने टेबलेट नहीं ली, बिल्कुल मेरे को कोई पेन नहीं है।
हम्म।
आज मैं चार चक्कर मार्केट के लगा के आई हूँ। आज इतने दिन के बाद मैंने अपने समझो घर की जब से शिफ्ट हुई हूँ इधर, तो आज सफाई की है। चार दिन में डाइट ऐसे कम हो गई है। अभी पिज्जा खाया है इन्होंने और बेटे ने, मैंने हाथ भी नहीं लगाया, कोक वगैरह सब बंद मेरी।
अगर मुझे मेरे कमरे से किचन में जाना है ना तो मुझे बच्चों को बुलाना पड़ता है कि मेरे साथ चलो। जब से मेरे पैरों में प्रॉब्लम आई थी तो सपना हो गया था कि वापस मैं कभी शॉप जा पाऊंगी कि नहीं जा पाऊंगी।
हम्म।
टेन डेज में मेरे पैरों में फीलिंग आ गई थी वापस। और आज की डेट में मेरे मेरे यहाँ कोई मेड नहीं लगी खाना बनाने वाली, मैं खुद बनाती हूँ, अपने बच्चों को भी देती हूँ।
ओ।
अब मेरी ये फर्नीचर की शॉप है मैम।